देखो मेरा नाम है जै वैसे मुझे कहना चाहिए कि मुझे आप लोगों से मिलकर काफी ज़्यादा खुशी हुई लेकिन ऐसा है नहीं क्योंकि जिन्दगी मुझे खुश होने का मौका ही नहीं दे रही है और ये जो सामने वाला घर तुम देख रहे हो ये मेरा ये अरे हो रहा है अच्छा जाकर तो तयार हो जाने का समय हो रहा है तेरा अरे यार कल से जल्दी उठूंगा ये आदत अच्छी नहीं है बैरी बैरी वैसे मुझे पता है कि मेरी अंग्रेजी सच में थोड़ी बुरी है लेकिन एटिटीट भी जरूरी है और हमको सीधा अपने दो ही चला जाता हूँ और हाँ इसकी हमारी दोस्ती तनी ज़्यादा खास इसलिए है क्योंकि परिक्षा में हमारी ही नकल करता है फिर वी फेल हो जाता है क्योंकि हम खुदा ही फेल हो जाते हैं अरे यार कॉल इस पहुंचने में देर हो गई मुझे जल्दी से गाड़ी खमन्त बड़ी चीज एक तो बपर नहीं लगता देखना तो सरमिंदघी बहुत दीनों तक रहती है, याद रखना वैसे देखो ये कहानी थोड़ी एलग है लेकिन इसे खमजोर समझना बेशक गलत है और साथ ही इतनी स्टोरी बनाने के बाद एक स्टोरी प्यार की भी जरूरी है लेकिन इसमें प्यार ही नहीं दुस्मनी भी पूरी है लेकिन मेरे भाई अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट सेक्षन में जरूर बताना की स्टोरी कैसी लगी और मैं थोड़ी दर बाद घर पे पहुंच जाता हूँ और भाई ये क्या ताला क्यों लगा हुआ है यार हेलो मा आप और बहन कहा हो घर बंद करके अरे बेटा तुम्हारी बहन की तबियत काफी जादा खराब है उसको आज दो गोलियां लगी और उसकी हालत काफी जादा खराब है तुम्हें जल्दी से हॉस्पिटल आना चाहिए और इतना सुनने के बाद मैं तुनन थे अपनी बाइक से हॉस्पिटल के लिए निकल पड़ता हूँ लेकिन ये सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर कर ये हुआ कैसे ये साले आदमी है लोग हमारे यहाँ पर काम करते हैं लेकिन एक भी लड़की किड्नैप करके नहीं ला पाते हैं लगता है आज मुझे ही करना पड़ेगा क्योंकि इस समय बिदेश में इंडियन लड़कों की कीमत काफी ज़्यादा मिल रही है मैं इनको वहाँ पर बेच दूँगा और काफी ज़्यादा पैसे मिलेंगे तो ओ कालेज वाली लड़की मिल गया शिकार ओ कालेज वाली लड़की रुख जा अरे भईया आपने मुझे क्यों रोका जल्दी बताएए मुझे कालेज जाना है अरे रुख जा इतनी जल्दी क्या है कॉलेज तु रोज जाती है आज तु हमारे साथ चल अरे भईया मुझे जाने दीजिए वरना मैं पुलिस को कॉल कर दूँगी अच्छा पुलिस को कॉल करेगी तेरे को लगता है अपनी जान से प्यार दुनी है ये ले भईया बचाओ बिल्ला गैंग वालों से आथ तक कोई नहीं बचा तू भी नहीं बचेगी एक सिकार मिला था वो भी चलो ठीक है यार पुलिस आने वाली है मुझे यहां से निकलना पड़ेगा अरे यार कोई सवारी तो मिली ओ भाई ये डेड़ बॉडी किसकी है मुझे इसे अस्पताल ले जाना पड़ेगा तुरंट लोकेशन तो इसी अस्पताल का बता रहा है लगता है यही है मुझे जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलकर सारी बाते पता करनी पड़ेगी अरे भाई अंडर जाने से तो मना किये हैं ओ भाई डॉक्टर आ गई हेलो मैं हेलो लगता है आप ही जै हो तो देखो आपकी बहन को दो गोलिया लग चुकी है उसका सारा खून बैच चुका है और हमें उसका जल्द से जल्द आपरेशन करना पड़ेगा जिसके लिए तुम्हें दो लाख रुपए लाना पड़ेगा और अगर तुमने आज साम तक पैसे जमा नहीं किये तो तुम अपनी बहन को नहीं बचा सकते हो अरे मैं ऐसा मत बोलिये मैं किजी भी तरह पैसे जमा कर दोंगा आप बस आपरेशन की तयारी करिए अरे जै भाई जै भाई रूको अरे पप्पो तु यहां कैसे यह बताओ तुम्हारी बहन सही तो है ठीक तो है अरे नहीं याद बिल्कुल भी ठीक नहीं है और इलाज के लिए बहुत डेर सारे पैसे चाहिए अरे जै भाई तुम क्यों दोगे पैसे जिसने हमारी बहन को प्रॉपलम में डाला है वो देगा ना पैसे कौन है वो ज़्यादा तो नहीं पता लेगर वो बिल्ला गैंग के काम लगता है मतलब वो चारो बिल्ला गैंग के लोग देखो जै भाई मेरा मानो तो उनसे पंगा मत लो बहुत खतरनाग लोग है वो वो कौन है क्या करते है मुझससे इससे फ़र्क नहीं पड़ता है पपू लेकिन उन सालों ने मेरी बहन को मारने की कोशिस की मैं उन चारों मैंसे किसी को नहीं छोड़ूँगा तू तू करना क्या चाता है जै भाई तू नहीं तो कहा ना पपू जिन्नोंने ये किया पैसे उन्हीं को भरने चाहिए और फिर उन्हें भी मरना चाहिए अब तू देखना आगे आगे होता है क्या मिलते हैं बदले की भाउना मुझे में कुछ ऐसा समाया कि अपनी मौत से मैं खुद टकराया अब मौत मिले तो मौत ही सही लेकिन खुद में ऐसा जूनन मैंने पहली बार पाया ओहो तो ये हैं लोगों का अड़ा इसमें ही लड़कियों को ये किड्नैप करके ले जाते हैं और इनके प्लान को फेल करने के लिए मेरे को एक आइडिया आता है और मैं अपना सारा इस्टिकी बब इनके सारे ट्रक में लगा देता हूँ और इनको बुलाने का बस यही एक तरीका है अरे बॉस ये लड़का कौन है पहचान मेरी इतनी खास भी नहीं कि मैं बताओं कि तुम लोग मुझे पहचान जाओगे बस तुम लोग इतना जान लो कि बस आज तुम लोग अपनी जान से जाओगे अरे भांग सुन लिया है क्या लड़के निकल जा वरनाभी कभी मार के फेक देंगे अच्छा जैसे तुमने मेरी बहन को मार रहा था बहन अच्छा अच्छा ये कुट्टे का पिला उस लड़की का भाई है अच्छा तो ये बात है अपने पीछे देखो अभी तुम्हें एक सप्राइज मिलेगा नहीं गुत्ते के बच्चे अब तु नहीं बचेगा अरे खड़कियों थोड़ा तनी से बात करो मैं जिंदा रहने का मज़ा नहीं देगा ये लो गुस्से की आग में मैंने उन सब को मार दिया एक प्यारवरी जिंदिगी को मैंने अपने गुस्से के सामने हार दिया और इन पुलिस वालों का टाइम भी एक डम अलग होता है ये तब क्यों नहीं आते जब कुछ गलत होता है लेकिन फिर भी ना चाते हुए भी भागा मैं और देखो सब कुछ होने के बाद भी रह गया अधा मैं बाकी मुस्से बाते करने के लिए इंस्टाग्राम के लिंक डिस्कृस्चन में मिल जाएगी आ जाओ